हेलो दुस्तो, welcome back to new video, उमीद करते हैं, आप सब बहुत यच्छोंगे, welcome back to my new video and welcome back to my new channel, the biker समेट दुस्तो, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, brand new, upcoming KTM Duke 490 के बारे में दोस्तों KTM Duke 490 के बारे में आपको इन डीटियल में बताने वाला हो कि बाइक कब तक Indian Market में आएगी कब तक company से launch कर सकती क्योंकि इस बाइक का वेट Indian Market में काफी दिनों से किया जा रहा है देखिए आपको बता है KTM की जो Duke Series बहुत अच्छी है जिसमें आपको 250-92 अच्छी है बट दोस्तों वहाँ पर प्रॉब्लम यह आ जाती कि KTM ने अभी तक कोई भी 490 जो बाइक है बताब KTM ने जो डूर सेलेंडर बाइक है फिलाल बूर नहीं दिया Indian Market में यहाँ पर मैं थ बहुत ही important रखती है इस बाइक पर इस company के लिए तो बात करेंगे 490 के बारे में चली वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तों आपको clear करना चाहूँगा सबसे पहले आपको बता दू के डियूप 490 रहेगी वो त्रीन सेलेंडर एंजिन होने वाली है यह तो रहे गई रहेग आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा इस बाइक में आपको बाइक में मिलेगा यह maximum power में आपको बता रहा हूँ मेरे हिसाब से भाई 60 के असपास का PS power is in it करेंगे लगबग इस बाइक में आपको 52 के असपास का जो निटेविटेंट और्क है वह वाई company आपे offer करने वा आपको इस बाइक में काफी बैतर होने वाली है अब दोस्तों आप लोगों को बता दो इस बाइक के डिजाइन के बारे वे दोस्तों इस बाइक का जो डिजाइन वो आपको वैसा ही डिजाइन में लेगा जोसे नया वाला आपको न्यूक 390 में देखने को मिलता है company कुछ वैसा ही डिजाइन इस बाइक में offer करने वाले डिजाइन जो लूक है दोस्तों वो इस बाइक का बहुत जदा बहतर है यहाँ पर कोई डाउट नहीं है ठीक है और जो लॉक है बॉक है भाई नया वाला न्यूक का है भी है बहुत प्यारा उसकी बाद दोस्तों आप लोग को इस बाइक में आपको जो फूली led light आपको देखने को मेले है इदेर ल्ट लइड यह भी चीज़ जो है मैं आपको clear कर दूँ यह भी plus point जो है आपको bike में मिलने वाला है टेक चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस bike के बात कर लेते हैं इस bike के rear profile में 10 net में आपको LED 10 net देखने को मिलेगा rear में इस bike में आपको 150-60 के tire size मिलेंगे इस bike में आपको suspension देखने को मिलेगा बात करें दोस्तों इस bike के display के बारे में दोस्तों इस bike में आपको fully TFT display देखने को मिलेगा में feature आपको सारे मिलेंगे like speedometer, decometer, trip meter, autometer clock, ABS light, fuel gauge, service reminder, low, all indicator, low, weight indicator, distant to empty indicator यह सारे feature आपको bike में देखने को मिलने वाले है, मतलब feature wise भी bike दोस्तों बहुत जदा अच्छी होने वाले है, काफी plus point आपको यहां पे भी देखने को मिलेगा देखे, KTM Duke 490 इंडिन मारिकेंट में KTM लोग को बहुत जल्दी launch करना चाहिए, अगर MT 15 को टकर देना है, अगर R3 को टकर देना है, और कुछ इनको अब नया करना है KTM लोग को, तो वो चीज़ अगर आप एक कम करें, तो उसके लिए आपकी लिए बहतर रहेगा KTM लोग म नहीं दालना चाहरा, बट अगर Duke 490 आएकि तो अपनी Duke 30 सेल करके, मैं Duke 490 लेने की मैं जरूर 110% सोच हुआ, बट कमपनी लायत तो की बाद है, कब तक आ सकती, देखिन launch date कोई official तो नहीं है, बट हाँ, अभी कहा जा रहा है कि इस बाइप को इंडिन मारिकेंट में 2024 के end में जो है, company introduce कर सकती है, offer कर सकती है, इंडिन मार्केट, कौन कौन इसका वेट कर रहा है, वो नीचे comment section में comment करके जरूर बताना, चलि मिलते हैं लाइक शुरूबे, love you all, जैन मदमाद,